Hello frnd, kaise ho aap sab log? Frnd, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि pf में form-19 mannual kaise bhare। इसलिए फ्रेंड वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को एंड तक जरूर देखें। फ्रेंड, बहुत से मेंबर ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाता है और फिर रिजेक्शन में लिखा हुआ आता है कि please physically form submitted. Member फिर अप्लाई करते हैं और फिर दोबारा भी रिजेक्ट कर दिया जाता है। फिर pf वाले बोलते हैं कि form-19 mannual भर के जमा कर दो, क्योंकि हमें form 19 में ही ज़्यादा पैसा मिलता है, जिसमें हमारा पैसा और कंपनी का कुछ परसेंट शेयर ये दोनों हमें मिल जाते हैं। इसलिए form 19 का पैसा बहुत ही ज़रूरी होता है निकालना। तो फ्रेंड, ये जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि form 19 पूरा कैसे भरा जाता है। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं आपको बताता हूँ कैसे इस फॉर्म को भरें, वो भी एक एक स्टेप। फ्रेंड, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, इससे मैं आगे भी आपके लिए इसी तरह की नई नई वीडियो लाता रहूँ। फ्रेंड, सबसे पहले गूगल पर pf form-19 download type करके यहाँ नीचे इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड देखिए, फॉर्म हमारे सामने आ गया है। इसको आप ऐसे गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं और इस फॉर्म का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड, अब यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको अपना यूएन नंबर लिखना है। उसके बाद यहाँ मोबाइल नंबर के आगे अपना मोबाइल नंबर लिखना है। फिर यहाँ नंबर 1 पर नेम ऑफ द मेंबर, यहाँ पर अपना नाम लिखना है जो आपके pf अकाउंट में और डॉक्यूमेंट में सेम नाम हो। उसके बाद नंबर 2 पर फादर या हस्बैंड नेम, तो यहाँ पर अगर मेंबर फीमेल है और वो मैरिड है तो उसके हस्बैंड का नाम आ जाएगा, नहीं तो दोनों मेल या फीमेल के फादर का नाम ही आएगा। यहाँ नंबर 3 पर अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। उसके बाद नंबर 4 पर लिखा है name and address of the factory oblique establishment, यहाँ पर आपकी कंपनी का नाम और पूरा एड्रेस आ जाएगा। अगर स्टैम्प है तो वो लगा देंगे। फिर नंबर 5 पर 2 कॉलम है, ए में तो आपका pf नंबर आ जाएगा पूरा, जिसको हम मेंबर आईडी बोलते हैं। उसके बाद बी में अपना यूएन नंबर लिख देंगे। फिर नंबर 6 पे अपनी डेट ऑफ ज्वाइनिंग लिख देंगे। उसके बाद नंबर 7 पर डेट ऑफ लिविंग लिख देंगे, नौकरी छोड़ने की तारीख। उसके बाद नीचे नंबर 8 पर लिखा हुआ है रीजन ऑफ लिविंग सर्विस, इसके आगे लेफ्ट ऑफ सर्विस लिख देंगे।
फिर नीचे है पर्सनल रीजन के आगे रिजाइन लिख देंगे। उसके बाद नंबर नौ पर अपना पैन नंबर लिख देंगे। उसके बाद नीचे हमें पंद्रह जी और पंद्रह एच भरना होता है। इसमें पंद्रह एच सीनियर सिटीजन के लिए होता है। इन दोनों में अगर आपकी सर्विस पाँच साल से कम है तो यहाँ पर येस करना है और पंद्रह जी फॉर्म भर के इसके साथ लगाना है। और अगर आपकी सर्विस पाँच साल से ज़्यादा है तो यहाँ पर नो कर देंगे। उसके बाद नंबर दस पर अपना पूरा एड्रेस लिख देंगे। फिर आता है ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, इसको एकदम ध्यान से भरना है। अगर इसमें कुछ भी गलत भरा तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। यहाँ पर सबसे पहले सेविंग बैंक अकाउंट नंबर के आगे अपना बैंक अकाउंट नंबर लिखना है जो के वाई सी में अपडेट है। फिर नेम ऑफ द बैंक के आगे बैंक का नाम लिखना है। उसके बाद ब्रांच का पूरा एड्रेस लिखना है और नीचे आईएफएससी कोड लिखना है। फिर यहाँ लेफ़्ट साइड में आपको अपने साइन करने हैं। उसके बाद राइट साइड में आपकी कंपनी के मालिक के साइन होंगे, वो भी स्टैम्प के साथ। फिर नीचे डेट डालनी है, जिस दिन आप इस फॉर्म को पीएफ ऑफिस में सबमिट करेंगे उस दिन की यहाँ पर डेट डाल देंगे। फिर यहाँ नेक्स्ट पेज पर बॉक्स में आपको एक रुपये वाली रेवेन्यू स्टैम्प लगानी है और उस पर क्रॉस साइन करने हैं और यहाँ पर कुछ भी नहीं भरना है। उसके बाद नीचे भी कुछ नहीं भरना है, ये सब पीएफ ऑफिस वाले भरते हैं। फ्रेंड, उसके बाद इस फॉर्म के साथ आपको अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और एक कैंसिल चेक या पासबुक की फ़ोटोकॉपी लगानी है और डॉक्यूमेंट्स पर आपके साइन होंगे और कंपनी के मालिक के स्टैम्प के साथ। उसके बाद आपको पूरे सेट की एक फ़ोटोकॉपी करनी है। एक ओरिजिनल सेट पीएफ ऑफिस में जमा हो जाएगा और फ़ोटोकॉपी पर आपको रिसीविंग मिल जाएगी। फिर आपको 10 से 15 दिन तक का वेट करना है। उसके बाद आपका क्लेम सेटलमेंट हो जाएगा। सेटलमेंट होने से पहले आपके मोबाइल नंबर पर मैसेज भी आ जाएगा कि कितना अमाउंट अप्रूव हुआ पीएफ से। तो फ्रेंड, ऐसे फॉर्म भर के आप अपना क्लेम सेटलमेंट कर सकते हैं। और किसी को कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या फिर मुझे मेल भी कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।